कहानी के शुरू में हम कुछ उड़ते हुए परिंदों को देखते हैं, जो कि सर्दियों के दिनों में कहीं और जाकर रहा करते थे। अब जब वो वापस आ रहे थे तो उन्हें खतरा था कि हर साल की तरह वो जंगली ईगल यानी बाज उन पर हमला न कर दे और अब उनका ग्रुप लीडर सबको उससे बचाने का प्लान करता है। वो लीडर कुछ ग्रीन बर्ड्स को अपने आगे रखता है ताकि वो उनकी हिफाजत कर सके उस बड़े से बाज से। लेकिन वो बाज भी काफी चालाक था। वो क्रेन बर्ड्स का ध्यान भटकाने के लिए अपने एक और साथी का इस्तेमाल करता है। जब सारे के सारे क्रेन बर्ड्स दूसरे बाज को वहाँ से हटाने में लग जाते हैं, दुश्मन बाज था वो उनमें से एक बर्ड पर हमला कर देता है। इस सबसे उनका लीडर काफी दुखी था, लेकिन उसकी वाइफ उसे समझाती है कि तुम्हें दुखी होने की जरूरत नहीं, तुमने अपनी तरफ से बहुत अच्छा किया, पर जो किस्मत में लिखा था असल में होना तो वही था। कुछ वक्त बाद उनके अंडे में से एक बच्चा निकलता है जिसका नाम वो PLOEY रखते हैं। PLOEY के मॉम डैड उसके लिए खाना लेकर आते हैं और साथ ही PLOEY कुछ बच्चों को उड़ते हुए भी देखता है। वो अपने डैड से यानी उनके ग्रुप के लीडर से पूछता है कि मैं कब उड़ सकूंगा, तो उसे जवाब मिलता है बस ज्यादा वक्त नहीं, कुछ ही वक्त में वो उड़ना सीख जाएगा। PLOEY के डैड अब उसे शिकार करना सिखा रहे थे। इस टाइम पर उसी की जैसी एक और बर्ड भी उसके पास आकर खाना ढूंढने लग जाती है। PLOEY को वो बहुत अच्छी लगती है और ये दोनों दोस्त बन जाते हैं। जबकि रात होने पर हम देखते हैं कि PLOEY बर्ड्स के लीडर यानी PLOEY के डैड उस पास से सब लोगों को बचाने के लिए पूरी रात जाकर उनका ख्याल रखते हैं। इस सब के दौरान उसके पास एक बर्ड आकर बताता है कि कल को वो बड़ा सा बाज आप लोगों पर हमला करेगा, आप लोग तैयार रहना। लीडर कहता है मैं तुम्हारी बात क्यों मानूं, जिस पर वो बर्ड जवाब देता है कि अब मैंने बुरे काम छोड़ दिए हैं और अब से मैं पैराडाइज वैली में जाकर रहूंगा जहाँ सारे जानवर मिलजुल कर रहते हैं। अपने डैड और उस बर्ड की सारी बातें दूर खड़ा PLOEY भी सुन रहा था। वो अपने डैड के पास आकर उससे पैराडाइज वैली के बारे में पूछता है और इसके डैड बताते हैं जो परिंदे और जानवर सर्दियों में माइग्रेट होकर दूसरी जगह नहीं जा पाते वो उस वैली में जाकर रहते हैं। सुबह हो जाती है और हम देखते हैं कि बच्चे फ्लाइंग स्कूल में उड़ना सीख रहे हैं, जबकि लीडर बाकी सारे बर्ड्स के साथ उस बाज से बचने की प्लानिंग कर रहा है। सारे ही बच्चे स्कूल में बहुत अच्छे से प्रैक्टिस कर रहे थे, लेकिन PLOEY को उड़ने में डर लग रहा था और अब वो बाज उन सब पर हमला करने के लिए आ गई थी और इस बाज ने सबसे पहले आते ही PLOEY को पकड़ा था। PLOEY के डैड जब ये देखते हैं तो वो अपने बेटे को बचाने जाते हैं। इस सब में उन्होंने अपने बेटे को तो बचा लिया था, लेकिन अब वो खुद ही फंस गए थे। वो बाज उन्हें ले जा चुका था। PLOEY ये देखकर काफी दुखी होता है। इस दुख में वो खाना भी नहीं खा पाता। उसकी दोस्त उसे बहुत समझाती है कि तुम्हें ऐसे दुखी नहीं होना चाहिए, तुम अपनी जिंदगी जियो, उड़ना सीखो, हमें यहाँ से जाना भी है। लेकिन PLOEY को तो जैसे अब कुछ भी समझ नहीं आ रही थी। उड़ने से तो वैसे ही उसे बहुत डर लगता है। और एक दिन जब वो प्रैक्टिस कर रहा था तो उसे एक बिल्ली पकड़ कर ले जाती है और अपने घर एक पिंजरे में कैद कर देती है। PLOEY अपने जैसे सारे बर्ड्स को इस जगह से दूसरी जगह माइग्रेट होते हुए देख रहा था। वो लोग सर्दियों से बचने के लिए वहाँ जा रहे थे। वो अपनी मॉम को, अपनी फ्रेंड को आवाजें देता है, लेकिन कोई उसकी आवाज नहीं सुनता, बल्कि वो बिल्ली ही उसकी आवाज सुनकर उसके ऊपर हमला करने के लिए पड़ती है और इस तरह उसके पिंजरे का दरवाजा खुल जाता है और PLOEY उस बिल्ली से बचकर वहाँ से भाग निकलता है। जल्दी से भाग कर बाहर आने पर वो अब सारे ही बर्ड्स को आवाजें लगा रहा था, लेकिन सबके सब बहुत दूर जा चुके थे। अकेला वो यहाँ पर क्या करता, उसे तब पैराडाइज वैली की याद आती है और वो ये डिसाइड करता है कि वो पूरी सर्दियाँ पैराडाइज वैली रहेगा और जैसे ही सर्दियाँ खत्म हो जाएंगी तो वो अपनी मॉम से और अपनी फ्रेंड से मिलने के लिए वापस इस जगह आ जाएगा। रास्ते में उसका सामना हो जाता है उसी बाज से जिसने उसे देख लिया था और वो उसे पकड़ने के लिए आ रहा था। PLOEY अपनी होशियारी दिखाते हुए कहीं जाकर छुप जाता है। कुछ देर बाद उसे पता चलता है वो जहाँ छुपा था वो कोई जगह नहीं थी, बल्कि गायरोन नाम का एक बहुत बड़ा सा बर्ड था, जिसे PLOEY बताता है कि मेरी फैमिली और सारे ही बर्ड्स यहाँ से माइग्रेट कर चुके हैं और मैं यहाँ रह गया हूँ। उसकी बातों का खास रिस्पॉन्स नहीं देता और उसे ठीक है कहकर आगे बढ़ जाता है। जबकि PLOEY जो कि अकेला ये सारा सफर कर रहा था, रात होने पर अब वो डरने लगा था। इस डर में वो पत्थरों के दरमियान में छुप जाता है और जब सुबह होती है तो उसे पता चलता है कि ये घर तो गायरोन का ही था। जबकि गायरोन को लग रहा था कि PLOEY उसका पीछा कर रहा है, जबकि PLOEY कहता है नहीं नहीं मैं आपका पीछा नहीं कर रहा, मैं तो डरते हुए यहाँ आ गया था। और अब गायरोन कहता है अच्छा चलो हम डील करते हैं, अगर तुम उस बड़े से बाज को पकड़ने में मेरी मदद करोगे तो मैं भी तुम्हें पैराडाइज वैली छोड़ आऊंगा। फिर उसकी बात मान जाता है और अब गायरोन उसे दिखाता है बहुत से हथियार जो उसने बाज को मारने के लिए तैयार किए थे। इस सब में PLOEY का काम बस इतना था कि उसने उस ट्रैप के अंदर खड़े होना था ताकि बाज उसको देखकर उस ट्रैप तक आ सके, जबकि गायरोन बहुत दूर खड़ा था। पूरा दिन गुजर जाता है और बाज तो वहाँ आता ही नहीं। PLOEY को ठंड लगने लगती है और जब वो गायरोन के पास वापस जाता है तो देखता है वो तो सो रहा था बहुत मजे से। अब वो क्या करता, उसे तभी अपने करीब से कोई आवाज आती है। आगे जाकर देखता है तो एक चूहा उससे मदद मांग रहा था। वो उसकी मदद करने के लिए एक लकड़ी की स्टिक से छोटा सा ब्रिज बनाता है जिससे चूहा अपनी मंजिल पर पहुंच गया था। देखते ही देखते PLOEY के पाँव के नीचे की बर्फ टूटने लगी थी और वो पानी में बह गया था। इससे पहले कि वो मर जाता, गायरोन आकर उसे बचा लेता है और उसे कहता है कि तुम अकेले वहाँ पर क्यों गए, ये बहुत खतरनाक इलाका है, तुम्हें किसी का भी एतबार नहीं करना चाहिए। इन्हीं बातों को समझाते समझाते अब वो घर आ चुके थे। यहाँ पर गायरोन उसे खाने के लिए कुछ फूल देता है और PLOEY कहता है कि मुझे ये फूल बिल्कुल नहीं पसंद। अब उसे देखकर गायरोन को अपने बेटे की याद आ रही थी जिसे भी ऐसे खाने खाना बिल्कुल पसंद नहीं थे। वो PLOEY को बताता है कि मेरा भी तुम्हारे जैसा एक बेटा था, लेकिन एक दिन जब मैं शिकार करने के लिए बाहर गया तो ये बड़ा सा चालाक बाज मेरी वाइफ और मेरे बेटे को ले गया। अब उन्हीं का बदला मैं उनसे लेना चाहता हूँ। तभी PLOEY बताता है कि हाँ, मेरे डैड को भी वहीं ले गया था और उसी की वजह से आज मैं अकेला हूँ। और उसे कहता है कि तुम परेशान मत हो, तुम अपनी मॉम से और अपने फ्रेंड से जरूर मिल पाओगे, मैं तुम्हें कल पैराडाइज वैली जरूर छोड़ाऊंगा। रात गहरी हो गई थी और तभी एक फॉक्स आकर गायरोन को पकड़कर वहाँ से ले जाती है। प्लोई को समझ नहीं आता क्या हुआ और जाते जाते गायरन उसे शेल विसल बचाने को कहकर जाता है, जिसके बचाने पर अब वहाँ बहुत से चूहे निकल कर आए थे। इसमें वो चूहा भी था जिसकी प्लोई ने मदद की थी, जबकि यहाँ वो फॉक्स गायरन को खाने वाली थी। और तभी वो सारे चूहे अब प्लोई के साथ मिलकर यहाँ पे आ गए थे। उन्होंने फॉक्स का ध्यान भटकाने का काम किया था, जबकि प्लोई गायरन को बचा कर वहाँ से बाहर ले आया था। इस सारे सिस्टम के अंदर गायरन काफी थक चुका था, उससे चला भी नहीं जा रहा था, इसीलिए प्लोई उसके लिए खाना लाने का फैसला करता है। और जब वो खाना इकट्ठा कर रहा था तो तब सर्दी बढ़ जाती है, तेज हवा चलने लगती है और इस तरह प्लोई एक जगह से कहीं दूर गिर जाता है। अब अपने आप को बचाने के लिए उसे एक गार नजर आया था जिसके अंदर एक घोंसला भी बना हुआ था। रात काफी हो चुकी थी, वो भी थक चुका था। वो इस नेस्ट के अंदर आराम करता है और फिर कुछ आवाजों की वजह से उसकी आंख खुलती है, जहाँ अब सब देखने पर वो काफी परेशान हो चुका था। उसके सामने वही दोनों बाज थे जो हमेशा उनका शिकार करते थे। वो चुपचाप यहाँ से भागना चाहता था, लेकिन उसी की गलती से वहाँ शोर हो जाता है और बाज ने अब उसे देख लिया था। वो उसे पकड़कर बिल्कुल खाने ही वाला था, लेकिन तब यहाँ पर गायरोन आता है। वो प्लोई को ढूंढते हुए उसे बचाने के लिए आया था। वो अब बाज से लड़ रहा था और इसी गुस्से में वो बाज प्लोई को छोड़कर अब गायरोन को ही पकड़ लेता है। लेकिन गायरोन इतना कमजोर नहीं था। वो जैसे तैसे कर कर अपनी जान बचाकर प्लोई की मदद से उस गार से बाहर आकर एक छोटे से बम को उसकी गार के अंदर फेंकता है, जिससे कि वहाँ एक धमाका हुआ था। लेकिन गायरोन बेहोश हो चुका था। प्लोई के बहुत होश दिलाने के बाद भी उसे होश नहीं आता। अब सर्दी बढ़ती जा रही थी, यहाँ रहना प्लोई के लिए बिल्कुल ठीक नहीं था, इसीलिए वो अकेले ही पैराडाइज वैली के लिए यहाँ से निकल आता है। ठंड इतनी बढ़ चुकी थी कि प्लोई से अब चला भी नहीं जा रहा था, वो वहीं पर गिर चुका था और तभी एक हिरन उसे देख लेता है और वो उसे अपनी सींग पर बिठा कर खुद पैराडाइज वैली ले आया था। यहाँ पैराडाइज वैली में सबने उसका बहुत अच्छे से वेलकम किया था। वो यहाँ काफी खुशी से रह रहा था, लेकिन अब सर्दियाँ खत्म हो चुकी थी। वो अपने पैराडाइज वैली के दोस्तों से कहता है कि मुझे अब अपने घर जाना होगा, क्योंकि मेरी फ्रेंड और मेरी मॉम भी वापस अपने घर आने वाली होंगी, मुझे उनसे मिलना है। सारे जानवर उसे ऐसा करने से मना कर रहे थे, उसे वापस खतरे वाले माहौल में जाने से मना कर रहे थे, लेकिन अब वो रुकने वाला नहीं था। वो एक बहुत बड़ी सी पहाड़ के ऊपर चढ़कर वहाँ से जंप लगा देता है और फिर उड़ने की कोशिश करता है। अब उसे उड़ना भी आ गया था, जबकि दूसरी तरफ हम देख रहे थे कि बर्ड्स भी वापस अपने घर को आ रहे थे और हर साल की तरह इस साल भी वो बाज उनका शिकार करने के लिए उनके इंतजार में था। इस बार उसे मारने के लिए हायरोन ने दोबारा जाल भी बिछाया था। प्लोई भी उसकी मदद करना चाहता था, लेकिन यहाँ हम देखते हैं कि उड़ते हुए उन प्लोअर बर्ड्स में से प्लोई की दोस्त को इस बाज ने पकड़ लिया था। ये देखते ही प्लोई को बहुत ज्यादा गुस्सा आता है और वो उससे लड़ने के लिए और अपनी फ्रेंड को बचाने के लिए उसके पास उड़ते हुए आया था। यहाँ प्लोई पहले ही अपने फ्रेंड हायरोन से वादा कर चुका था कि वो जरूर इस ईगल को मारने में उसकी मदद करेगा और ये ईगल यानी बाज जो कि अब PLOEY की दोस्त को छोड़कर PLOEY के पीछे लग चुका था। PLOEY बड़ी होशियारी से उसे ट्रैप के पास तो ले आता है, लेकिन बाज की शायद किस्मत अच्छी थी, वो ट्रैप बहुत देर से बंद हुआ था और इस तरह वो बाज बच गया था। इस सब के बाद PLOEY को कुछ ना कुछ तो करना था। PLOEY एक घर देखता है और उसके अंदर उस बाज को ले जाकर एक पिंजरे में कैद कर देता है। ये वही पिंजरा था जहाँ मूवी के स्टार्ट में एक बार PLOEY भी कैद हुआ था, लेकिन इतने बड़े बाज को मारना इतना भी आसान नहीं था। वो बाज उस पिंजरे से भी बाहर निकल आया था। PLOEY की दोस्त जब PLOEY को इतने बड़े बाज से अकेला लड़ता हुआ देखती है तो वो भी उसकी मदद के लिए आगे आ जाती है। वो ईगल इन दोनों के पीछे लगा हुआ था और वो दोनों मिलकर ईगल को एक बहुत बड़े से बेल की तरफ लेके जाते हैं। खुद तो वो दोनों साइड पे हो गए थे, लेकिन ईगल उस बेल पर टकराने की वजह से बहुत जोर से चकरा कर जमीन पे गिरा था। यहाँ खायरून जैसे पहले से ही इस सारे प्लान के लिए तैयार था, वो जल्दी से उस ईगल पर यानी उस बाज पर बहुत सारी मट्टी डाल देता है। इस तरह उन सब के एक साथ मेहनत करने से वो लोग उस बाज से जान छुड़ा चुके थे। उन्होंने उस बाज को ही उस ईगल को हरा दिया था और अब सभी लोग आजाद थे। इस सब के बाद PLOEY अपनी मॉम से मिलता है। वो काफी ज्यादा खुश था। खायरोन जब PLOEY को उसकी फैमिली के साथ मिलता देखता है तो उसे लगता है कि अब उसका यहाँ कोई काम नहीं। वो यहाँ से जाने लगा था, लेकिन तभी PLOEY ने उसे यहाँ रोक लिया था, क्योंकि खायरोन ही तो था जिसने एक फादर की तरह उसका ख्याल रखा था। कहानी के एंड पर PLOEY ने अपनी फ्रेंड को भी बता दिया था कि वो उसे बहुत पसंद करता है। उसकी फ्रेंड भी असल में उसे पसंद करती थी। वो दोनों खुशी खुशी हवा में उड़ते हैं और यहाँ ये इस कहानी की हैप्पी एंडिंग हो जाती है।